लेकिन जनाब इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि हमारे पास जो इस वक्त दुनिया का बहुत ही मशहूर ज़माना stable diffusion एक मॉडल है जो डिफ्यूजन मॉडल की बेस पे आपको इमेज जनरेशन का काम देता है और इसके लिए आपको जीपीयू बड़ा हैवी चाहिए होता है और ऑन the other side अगर आपके पास एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है तो ये बहुत ही स्पीड से चलते हैं। क्योंकि मैं एप्पल मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ तो मेरे पास काफ़ी एरर्स भी आएंगे इसकी। और ये कहाँ से मैं देख रहा हूँ और कहाँ से आपको बता रहा हूँ, I am going to show you exactly कि स्टेबिलिटी ai क्या होती है और किस तरीके से ये मॉडल हमारे पास काम करते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ एंड अगर आप गूगल में जाके लिखेंगे stable diffusion, जो मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है, तो आपके पास स्टेबिलिटी ai की एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। मैं इस पर क्लिक करता हूँ and you can actually have an idea कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद मेरे पास एक बेसिकली एक स्टेबिलिटी ai की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। सेम here मैं यहाँ पे लिखता हूँ stable diffusion in TensorFlow। मैं यहाँ पे लिख के TensorFlow से मैंने स्टार्ट करना है, तो इस वजह से मैं stable diffusion को वहाँ पे भी ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने ये दो वेबसाइट्स जो हैं इन्हें ओपन किया, I can actually see कि मेरे पास यहाँ पे बेबहा इंफॉर्मेशन मौजूद है and you can have a look here. अगर आप यहाँ पे गौर करें तो जनरेटिव का एक प्रॉपर यहाँ पे अगर TensorFlow की लर्न के अंदर आप क्लिक करेंगे, इंट्रोडक्शन TensorFlow और ये सारी चीज़ों के अंदर, तो आप हम देख रहे हैं कि हम एडवांस लेवल पे काफ़ी चीज़ों को पहले देख चुके हैं, विजन के अंदर भी और बाकी चीज़ों के अंदर भी। यहाँ पे एक जनरेटिव का लिंक है, अगर आप जनरेटिव पे क्लिक करें तो ये stable diffusion एक मॉडल स्टार्ट हो जाता है और आप यहाँ पे क्लिक करके इसे गूगल कोलैब में भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप गिटहब पे देखना है वो भी, केरास पे देखना है वो भी, तो आप इस पर काम कर सकते हैं। ऑन the other side जो मॉडल हम यूज़ करने वाले हैं that is a model from Stability AI called Stable Diffusion model. और ऑब्वियसली इसके और भी एडवांस मॉडल्स हमारे पास मौजूद हैं, जैसे इस वक्त एस डी एक्स एल, यानी कि इस वक्त का और भी एडवांस लेवल का model called S D X L turbo, which can actually do similar images like Midjourney. Stable Diffusion XL भी हमारे पास आ गया और स्टेबल ऑडियो भी हमारे पास है, स्टेबल एल एम भी हमारे पास है, स्टेबल वीडियो डिफ्यूजन भी है, स्टेबल 0 1 2 3 भी है, and you can do a lot of other things by using these models. और यहाँ पे स्टेबिलिटी ai का ए पी आईज भी मौजूद हैं, मेंबरशिप भी मौजूद है और यहाँ पे मॉडल्स इनके सारे मौजूद हैं, image, video, audio, three D and language तीनों के। तो अब बेसिकली अगर मैं यहाँ पे टर्बो के ऊपर यहाँ पे क्लिक करता हूँ, I can have a look कि मेरे पास कितनी किस्म के इसके मॉडल जो हैं वो आ, हमारे पास मौजूद हैं। सो let's see, हमारे पास ये क्लिप ड्रॉप है, एस डी एक्स एल है। सो ये इस तरीके से हमारे पास मॉडल्स मौजूद हैं। ये मॉडल क्या है? ये दुनिया में बेबहा तस्वीरों के ऊपर ट्रेन किए गए हैं और उनकी बेस पे स्टेबिलिटी जो डिफ्यूजन मॉडल्स की बेस पे ये काम करते हैं and at the end we can use these models to generate images. For example ये कहते हैं कि अगर आपने ट्राई करना है ये वाला मॉडल और आप इसको स्टेबिलिटी ai की बेस पे यहाँ पे ट्राई भी कर सकते हैं। एंड let's see अगर हम कोई भी एक यहाँ पे प्रॉम्प्ट लिखें, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ generate an image of a girl wearing wearing hijab and coding on Python for live Python boot camp class. So मैं इसको जनरेट करने की कोशिश करता हूँ। I know कि ये इन्होंने अपग्रेड प्रो मांगना है and that's why I am showing you this. अब देखिएगा, मैं इसको कॉपी करके यहाँ पे जनरेट करने कहता हूँ, वो कहते हैं या तो आप प्रो सब्सक्रिप्शन लें या वैसे काम नहीं करेगा। मैंने कहा मैं नहीं लेनी प्रो। मैं यहाँ पे प्रो प्रॉम्प्ट लिखने की स्टार्ट करता हूँ, वो कहते हैं कि जो पहले आप लॉग इन करें then we will provide you information to use this model. मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है क्योंकि जब भी आप ऑनलाइन जगहों पे जाते हैं you have to do these kind of things. अब तीसरी बात यह है कि I have to do something else, या मुझे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म ढूंढना है जहाँ पे मैं इजीली ये तस्वीरें बना सकूँ, या मुझे फिर इसको locally इंस्टॉल करना है। सो locally यूज़ करने के लिए मैं इसको प्रेफर करता हूँ। That is why मैंने ये वाली नोटबुक ओपन की और ये नोटबुक जो है मैंने डाउनलोड अपने पास कर ली हुई है and this notebook will help me to generate my model. लेकिन ये सबसे पहले क्या करेगी, मॉडल को डाउनलोड करेगी and then I can use in Jupyter notebook and create these kind of images. और उसको करने के लिए मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। And here is that notebook जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पेस्ट कर दी है, generative image with stable diffusion. तो ये stable diffusion के अंदर ये यूज़ करेंगे। ये जिसने भी नोटबुक बनाई है 2022 के अंदर क्रिएट की है। So I am not gonna, uh, actually change their credits, तो एज it is मैं इसको रख रहा हूँ। Stable Diffusion क्या है, किस तरीके से काम करता है, स्टेबिलिटी आई क्या है, एक्सेल एक कंप्लाइन, uh, कंपाइलेशन क्या होती है, and so on so forth. अगर आप अब यहाँ पे देखें कि आपको केरास सीवी चाहिए और केरास चाहिए, ये मैंने ऑलरेडी अपडेट कर ली हुई है, so I am not gonna update these, uh, two libraries. इसके बाद ये वाली चीज़ जो है ये है बेसिकली आप इंपोर्ट करते हैं केरास सीवी, सीवी और बाकी तीनों चीज़ें। मैं इसको क्लिक करता हूँ और TensorFlow मॉडल पे ऊपर रन करता हूँ। सो you can see कि मेरे पास जब ये तीनों चीज़ें इंस्टॉल हुई हैं तो it's, it's working on the back end. So everything is working fine. Keras CV यानी कि कंप्यूटर विजन की लाइब्रेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए इंस्टॉल करना, पहले आपके पास इंस्टॉल नहीं होगी if you are learning in this course. Then आपने क्या करना है, आपने बेसिकली केरास सीवी के अंदर से मॉडल्स डॉट stable diffusion जो प्री ट्रेंड मॉडल है उसे लेके आना है और इमेज की विड्थ एंड हाइट आपने पहले से बता देनी है और उसकी जिट कंपाइल, मतलब आपने अगर उसको कंपाइल करना है using some kind of specific tool you can write down, लेकिन मैं इसको एज it is यहाँ पे लिखता हूँ, मैं इसे रन करता हूँ। So now I have this stable diffusion model ready in my model. लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे लिखूंगा model dot text underscore to image, तो मॉडल के बाद टेक्स्ट टू इमेज हमने बनानी है। तो ये मैंने लिखा है जी photograph of an astronaut riding a horse, batch size मैंने 3 कर दिया। बैच साइज का मतलब है कि 3 तस्वीरें इसकी बनेंगी और यहाँ पे मैंने कहा है कि जब वो तस्वीरें बन जाएं इमेज के अंदर तो प्लॉट those images, ठीक है। सो अब क्या होगा, जैसे मैं इसको रन करूंगा, जो पहले मेरे पास आउटपुट है वो आपको दिखा दूं।
It will actually download from here, यहाँ से ये मॉडल को डाउनलोड करेगा और also from Hugging Face, Hugging Face से ये generative ai का जो मॉडल है के सी वी इनकोडर इसे डाउनलोड करेगा। And then it will also download another thing from Hugging Face called Stable Diffusion Model H5 file, and then it will also download this model. So हमारे पास इनकोडर है, फिर हमारे पास डिफ्यूजन मॉडल है एंड डिकोडर है। तो ये तीन चीज़ें मिलके हमारे पास डाउनलोड होंगी and also we will also download this vocabulary from here. So based on this, when you run this command you will have to wait a lot, क्योंकि ये तकरीबन अच्छे खासी जीबीज़ के अंदर ये डेटा मौजूद है और क्योंकि जितना भी मॉडल बड़े वाला होता है वो उसकी उतनी ही स्पेस होती है। अब, अब सिंपली अगर मैं फॉर एग्जांपल ये वाला जो मॉडल है stable diffusion का, इस लिंक को कॉपी करता हूँ और हम वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, वहाँ पे जाके इसको पेस्ट करते हैं। यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ, let's see. Paste करते के फ़ौरन साथ ही you will see कि हमारे पास, अ, होपफुली एक लिंक ओपन होगा जिसके अंदर हम देख पाएंगे कि हमारे पास कौन-कौन सा मॉडल जो है इसके अंदर मौजूद है। जितनी देर वो ओपन करने में लेगा you can see कि यहाँ पे ये मॉडल डाउनलोड हो रहा है and this model is actually 3.2 GB। यहाँ पे जो मेरे पास आ रहा है, मैं इसको कैंसिल करता हूँ, 3.2 जीबी का ये मॉडल है। एंड now मैं यहाँ पे मेन के अंदर जाता हूँ and let's see if open something, नहीं किया, ओके। सो मैं यहाँ पे कॉपी करके stable diffusion लिखता हूँ and here you can see आपके पास डिफरेंट किस्म के stable diffusion के मॉडल्स मौजूद हैं। Otherwise you can click on model, model के ऊपर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखें कि स्टेबिलिटी ai के काफ़ी मॉडल्स मौजूद हैं टेक्स्ट टू इमेज के। मैं स्टेबिलिटी पे क्लिक करता हूँ, ai पे, यहाँ पे फाइल्स एंड वर्जन्स पे क्लिक करता हूँ। You can see कि आपके पास stability cascade and there are many other things from this one company, और आप ये सारे के सारे मॉडल्स यूज़ कर सकते हैं। हमारे पास जो मॉडल यूज़ हुआ है इन्हीं में से एक हुआ है। So here we can see कि हमारे पास डिफरेंट किस्म के stable diffusion के मॉडल हैं, एल एम के मॉडल हैं, and so on and so forth. तो ये जो चीज़ बताने का मकसद ये है कि ये मैंने डाउनलोड डायरेक्टली नहीं किया, मैंने सिर्फ ये कमांड लिखी and TensorFlow already try to download this thing, और ये आपके होम डायरेक्टरी के अंदर हिडन फोल्डर के अंदर डाउनलोड होगा। So whenever you need to delete that, क्योंकि आपके पास स्पेस कम है, then you can run, you can actually go to that place and remove this. इसको मैंने रन किया क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी डाउनलोड है, होपफुली ये दोबारा से डाउनलोड नहीं करेगा and it will only create those images for me. और जैसे मैंने इसे रन किया it will take some time. Reason ये है कि मेरे पास जीपीयू और सीपीयू ये दोनों चीज़ें यूज़ करेगा अच्छे तरीके से, and then at the end it will provide me some, some images down there. ठीक है, let's wait and watch कि हमारे पास कितना टाइम इसको लगता है। और जैसे ये मेरे पास तस्वीरें बना रहा होगा, I can bring you to this thing. अब यहाँ से आप खुद से भी मॉडल डाउनलोड करके अपने पीसी में चला सकते हैं। You need to learn a little bit of coding और आपके पास हैवी किस्म का मॉडल होगा। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं यहाँ पे लिखता हूँ, स्टेबल बेलूगा, Let's see, yes, stable beluga, ये स्टेबिलिटी ai के मॉडल हैं दोनों, बेलुगा 1 एंड स्टेबिलिटी स्टेबल बेलुगा 2, ये दो मॉडल्स हैं। Let me show you this. ये दोनों मॉडल भी डिफ्यूजन मॉडल की बेस पे काम करते हैं and then you can have a look. अच्छा, जब मैं तस्वीरें रन करूंगा तो मेरे पास कुछ इस तरीके से तस्वीरें आएंगी बेस्ड ऑन द प्रॉम्प्ट। ये जो मैंने प्रॉम्प्ट लिखा है, so locally I can generate any kind of image based on the prompt, और वो प्रॉम्प्ट जो है मेरे पास इमेजेस जनरेट करने के बाद ये मुझे इस तरीके से इमेज दे देगा। अब इन्होंने इसी नोटबुक में बताया है कि आप अगर प्रॉम्प्ट को और भी एडवांस टाइप का लिख दें, तीन चार चीज़ें लिख दें, then you can create those kind of images. For example, cute magical flying dog fantasy art, तो ये पहले वाला हो गया। Then golden colour high quality high detailed elegant sharp focus, ये दूसरा हो गया। You can see that concept art character concept digital painting mystery adventure. तो अगर आप देखें तो तीनों प्रॉम्प्ट को इकट्ठे करके तीन तस्वीरें डिफरेंट भी बन सकती हैं और you can write down your own prompt और आपके पास तस्वीर जो है वो फाइनल बन के आ जाएगी। अगर मैं यहाँ पे आपको लेके आऊँ अपनी नोटबुक के ऊपर, नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे 50 प्रोसेसेस चले हैं, 96 सेकंड मुझे लगे हैं इस सिस्टम में, and then you can see these three images, ठीक है। और सिंपली मैं इन तीनों इमेजेस को सेव भी कर सकता हूँ। वो कैसे? अब ये जो इमेजेस हमारे पास बन गई हैं ना, इस इमेजेस के टाइप के अंदर I can actually save images from images. तो आप सिंपली PLT की कमांड लगा के इस तरीके से उन्हें सेव कर सकते हैं। सो, मेरे पास जैसे मैं इसे रन करूंगा तो ये मेरे पास तीन इमेजेस जो मैंने चलाई थी ये सेव हो जाएंगे। लेट्स सी, और इनको मैं देखता हूँ जी यहाँ पे ये आई हैं कि नहीं, और ये रही images. So you can actually save those images. I know कि ये बहुत ही मतलब थक्कड़ सी बनी है, but you can do a lot of things. अभी कैसे मैं इसको दोबारा से कॉपी करता हूँ और, uh, I will take this prompt down here, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे अपना प्रॉम्प्ट लिखते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ create an image of cat playing with dog in on Mars. ये मैंने लिखा है जनाबे वाला, create an image of cat playing with dog on Mars, और मैं सिर्फ दो इमेजेस बनाना चाहता हूँ, बैच साइज में दो रख देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ and it will take again some time, और उस टाइम के अंदर आपको इमेजेस बना के दे देगा, simple. So stable diffusion model you can run like this. अब एक और चीज़ है, ये काम कैसे करता है, अब इसकी थ्योरी के ऊपर थोड़ा सा फोकस करते हैं।
यहाँ पे अगर आप गौर करें ना तो आपके पास दो किस्म की डिफरेंट लेयर्स आ रही हैं और यहाँ पे आपके पास जो है बेसिकली आपके पास हाई रेजोल्यूशन भी है और लो रेजोल्यूशन ऑफ इमेजेस भी है। तो basically low resolution of images के अंदर आपके पास, अ, काइंड ऑफ नॉइज होता है और हाई रेजोल्यूशन इमेज के अंदर नहीं होता। यहाँ पे चेक करें, Key idea of latent diffusion proposed in high resolution image synthesis by latent diffusion model was this one, जो 2020 में प्रपोज किया। To understand diffusion in depth, you can check the Keras IO tutorial जो यहाँ पे है। लेकिन ये आप चीज़ नोट करें कि ये नॉइज से तस्वीरें बन रही हैं। सो ये नॉइज है, नॉइज से तस्वीरें बन रही हैं। सो लेटेंट स्पेस के अंदर आपके पास नॉइज मौजूद है, तो इस तरीके से नॉइज से तस्वीरें बन जाती हैं। सो नॉइज के अंदर हर एक नॉइज की वैल्यू के साथ बेसिकली एक प्रॉपर्टी मौजूद होती है which can actually work on this, ठीक है। सो ये आपके पास इस तरीके से लेटेंट स्पेस के अंदर चलता है। तो आपके पास क्या होता है, टेक्स्ट इनकोडर होता है जो हमने, अ, इंस्टॉल किया, चार पांच मॉडल जो किए, पहले टेक्स्ट इनकोडर होगा, फिर वो क्या करेगा, इनकोड करेगा टेक्स्ट को, ठीक है। उसके बाद हम initial patch of noise add करेंगे उसके अंदर, तो क्या करेगा वो डिफ्यूजन मॉडल की बेस पे उसको डिफ्यूज़ कर देगा इमेज को जो हमारे पास ऑलरेडी पड़ी हुई है। सो बेसिकली क्या होगा, लेटेंट स्पेस के अंदर अगर ये पैच मौज-, मौजूद है तो डिफ्यूजन मॉडल क्या करेगा, ऑलरेडी लेटेंट स्पेस से तस्वीरें उठाएगा, यानी कि नॉइज़ उठाएगा, उसको डिकोड करने के लिए आप फिर एक इमेज बना देंगे। तो बेसिकली क्या हुआ, टेक्स्ट आया, इसके अंदर इनिशियल नॉइज पैच लगा, नॉइज पैच ने जो भी आपके पास इमेजेस थी ऑलरेडी पड़ी हुई उनको नॉइजी किया, नॉइजी करने के बाद उन्होंने डिफ्यूज़ किया और डिफ्यूज़ करने के बाद डिकोड करने के बाद आपके पास ये तस्वीर आ गई। And this is how it works. I know कि देयर आर मेनी थिंग्स, अगर आप इस नोटबुक को देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी, बट एट द एंड अगर आपके पास एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड मौजूद है, you can actually speed up this task by using X L A compilation, जो मेरे पास अभी काम नहीं कर रही। अगर आप इस नोटबुक को देखेंगे you can create your own, uh, copies of that. और अब मैं आपको दिखाता हूँ जो इमेज मैंने बनाई है, क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है अगर आप गौर करें। मैं असल में इस चीज़ की पहले बात कर रहा था कि यहाँ पे अगर आप गौर करें तो डिफ्यूजन इस तरीके से काम करती है। Sorry for the screen stuck. ये इस तरीके से आपके पास नॉइज़ है, ये देख रहे हैं आप नॉइज़, समझ रहे हो, ये आपके पास नॉइज़ होता है, नॉइज़ से इमेजेस बनती हैं। नॉइज़ आप समझ लें कि एक लेटेंट स्पेस में से इंफॉर्मेशन है, उससे आप इमेजेस बना रहे हैं, ठीक है। अगर ओरिजिनल भी इमेजेस पड़ी हैं उनको पहले नॉइज़ किया जाता है, फिर डी नॉइज़ करके नई इमेज बन जाती है बेसिकली, ठीक है। ये पुरानी इमेजेस को नॉइज़, नॉइज़ में कन्वर्ट किया, फिर उससे डी नॉइजिंग हो रही है। So this is the process of stable diffusion या डिफ्यूजन मॉडल्स, ठीक है। ये दो पेपर्स जो हैं ये नोटबुक के अंदर मौजूद हैं, you can understand these papers and also, uh, the tutorial कि डिफ्यूजन मॉडल कैसे काम करते हैं। मैंने जैसे पहले भी आपको बताया था कि अगर हम an astron, astronaut riding a horse इसकी इमेज बनाते हैं तो टेक्स्ट इसको इनकोड करता है, ठीक है, टेक्स्ट इनकोडर। फिर हमारे पास इनकोडेड टेक्स्ट आगे जा रहा होता है डिफ्यूजन मॉडल में, और बीच में आपके पास आर एन जी की एक लेयर चलती है which is a kind of initial patch of noise, ठीक है। फिर क्या होता है, वो डिफ्यूजन मॉडल नॉइज़ प्लस डी नॉइजिंग करके आपको एक प्रोसेस इंफॉर्मेशन देता है। फिर आप उसको डीकोड करते हैं उस इंफॉर्मेशन को इनटू एन इमेज। सो ये सारा कुछ हो रहा है based on, based on these models जो मैंने अभी आपको दिखाए थे यहाँ पे ऑलरेडी वो मैंने चला लिए हुए हैं। So based on the models जो मैंने अभी आपको यहाँ पे दिखाए थे थोड़ी देर पहले, because I have rerun this thing, जिसकी वजह से वो यहाँ से गायब हो गए। बाय द वे इस तरीके से इमेज बन रही है। So you can actually create a very nice image. अगर आप प्रोसेसिंग पावर ज़्यादा दे देंगे तो आपके पास ये इमेजेस और भी सुथरी बनेंगी। ai के अंदर कुछ चेंजेस करके आप इमेज को हाइपर रियलिस्टिक भी बना सकते हैं। मैंने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एक छोटा सा प्रॉम्प्ट लिखा जिसकी वजह से इमेजेस ऐसी बनी थी, but if you write a nice prompt तो आपके पास इमेजेस ज़बरदस्त बनेंगी, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। बाकी ज़ाहिर बात है आपको पता होना चाहिए कि लो रेजोल्यूशन और हाई रेजोल्यूशन जब होती है तो नॉइज़ किस तरीके से काम करता है। And here you have text encoder की पाई फाइल इसके अंदर मौजूद है, डिफ्यूजन मॉडल है, decoder and stable diffusion dot py है। तो ये सारा के सारा काम करता है, केरास के अंदर ऑलरेडी मौजूद है। तो केरास को यूज़ करके अगर आप एक्स एल ए कंपाइलेशन करेंगे, जिट कंपाइलेशन को जब ट्रू करेंगे, which we wrote as a false in the beginning, यहाँ पे अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो आपकी स्पीड ऑफ क्रिएटिंग इमेजेस और भी इंक्रीज कर जाएगी, which I don't have the power to do because मैं, um, मैकबुक को यूज़ कर रहा हूँ, I don't have the, the C P U at the moment. और ये टेस्ला का, Tesla T four, Tesla V hundred, Tesla V hundred को आप यूज़ कर सकते हैं। और ये बाकी जो आपके मॉडल हैं उसके ऊपर डिफरेंट किस्म का टाइम लग रहा है। यानी कि अगर एक जी पी यू अट्ठाईस मिनट में चला रहा है, इकतालीस में दूसरा, बारह में तीसरा, बारह इशारिया बहत्तर में चौथा। So you can see a big change in the run time based on the G P U, ठीक है। तो एक्स एल ए कंपाइलेशन के साथ भी और एक्स एल ए कंपाइलेशन के बगैर भी you can create a lot of images. जिनके पास एनवीडिया है they can try this thing, JIT compile को ट्रू करके, and they will find a lot of images at the end. मेरे पास ये एरर आ रही थी and I couldn't do this X L A compilation, जिसकी वजह से मेरे पास, अ, जो इमेजेस हैं बहुत ही, um, लो क्वालिटी की भी आ रही थी और बहुत ही स्लो आ रही थी। So this is up to you, you can run this notebook, और ये नोटबुक मैंने आपको बता दिया कहाँ पे पड़ी हुई है, and based on then you can see कि किस तरीके से डिफ्यूजन मॉडल जो है वो काम करते हैं। होपफुली आपको समझ आ गई होगी कॉन्सेप्ट ऑफ डिफ्यूजन क्या होता है। I know कि there are many things inside this diffusion model, लेकिन ज़ाहिर बात है अगर आप स्पेशलाइजेशन, स्पेशलाइजेशन करना चाहेंगे इन इमेज जनरेशन मॉडल्स या generative ai के अंदर, then you can learn more. हमारा मकसद यहाँ पे आपको बेसिक से इंटरमीडिएट इन्फॉर्मेशन देना है और आपको नोटबुक्स और कोड के थ्रू ये सारी चीज़ें समझाना है। Now you can actually apply these all things on your own, और आप इनको और भी डिटेल में समझ सकते हैं। Last but not the least, अगर आप यहाँ पे जाएंगे जो हमारे पास ऑलरेडी एक नोटबुक पड़ी हुई है। सो आई हाईली रिकमेंड कि आप ये जनरेटिव के ऊपर जाके न्यूरल स्टाइल ट्रांसफ़र को भी देखें stable diffusion के साथ, एंड डीप ड्रीम को भी देखें, डी सी गैन्स को भी देखें, पिक्स टू पिक्स को भी देखें, साइकिल गैन को भी देखें, एडवर्सेरियल एफ जी एस एम को भी देखें, intro to auto encoders, variant auto encoders, lossy data compression, lossy data compression. ये जो भी हमारे पास generative ai की यहाँ पे चीज़ें पड़ी हुई हैं, please look into it, because आने वाले दिनों के अंदर हम इनको समझने वाले हैं। स्टाइल ट्रांसफ़र क्या होता है, यानी कि ये वाला एक स्टाइल पकड़ा और मिसाल के तौर पे ये एक डॉग की तस्वीर है, ये वाला स्टाइल पकड़ा, डॉग के ऊपर फिट कर दिया, and then you can see a dog having similar style, और ये चेक करें। सो स्टाइल भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं which is working on different graphic designing notebooks. और फिर आपके पास डीप ड्रीम आ जाता है। अगर आप इसको देखेंगे यू कैन एक्चुअली सी कि किस तरीके से एक जगह पे आप डीप ड्रीमी तस्वीर को बना सकते हैं based on the information taken from the same images. ठीक है, सो बेसिकली ये क्या करता है, सेम इमेजेस को ये आपके पास, अ, डिफरेंट किस्म के मॉडल के थ्रू ल्यूसिड इंफॉर्मेशन के अंदर चेंज कर देता है, which we are going to learn in in later stages. और यहाँ पे अगर आप देखें तो आपके पास डी सी गैन्स हैं, ठीक है, deep convolutional generative adversarial networks, ये भी एक generative ai की टाइप है। ये कैसे काम करती है, you can have a look on this notebook और आपको समझ आएगी कि आपके पास बेसिकली डिस्क्रिमिनेटर होता है, जनरेटर होता है, एंड एट द एंड आप तस्वीरें जो हैं अपनी मर्ज़ी की बना सकते हैं लूप्स के थ्रू जाके, and you can create multiple, uh, hand written digits as well based on the images. अब यही नहीं, पिक्स टू पिक्स भी है, यानी कि एक इमेज को आप देंगे, ठीक है, ये वाली आपके पास इनपुट इमेज है, ये ग्राउंड ट्रूथ है और ये प्रेडिक्टेड इमेज है। आपने क्या किया, इनपुट इमेज ग्राउंड ट्रूथ दोनों को मिलाएं अगर, तो आपके पास प्रेडिक्टेड इमेज बन जाती है। So here you can do the same thing, सही है। So basically pics to pics भी आप जनरेशन कर सकते हैं, जिसके अंदर आप देख रहे हैं आजकल generative ai के थ्रू आप कोई भी चेंज करना चाहें, जहाँ पे इमेज को बढ़ाना चाहें, लैंडस्केप में करना चाहें, यू कैन डू दैट। आपके पास साइकिल, अ, गैन है, जनरेटिव एडवर्सेरियल नेटवर्क, जो साइकिल की बेस पे काम करते हैं। साइकिल क्या होता है आपको पता होना चाहिए, ये कंसिस्टेंट एडवर्सेरियल नेटवर्क होता है, ये बार बार चलता जाता है। फॉर एग्जांपल ये इनपुट इमेज है, इसको आपने ज़ीब्रा के अंदर कन्वर्ट कर दिया। ये वाला इनपुट इमेज है एक हॉर्स का या मेयर का, तो आप इसको ज़ीब्रा के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। So you can do a lot of things with the same image. आप इसको बेसिकली हॉर्स को ज़ीब्रा के अंदर करने के लिए आप डिफरेंट तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। There are many models out there. So मैं सिर्फ आपको कुछ कुछ इस वजह से बता रहा हूँ दैट यू शुड नो। ये सारा मैथमेटिक्स है, अगर आप मैथमेटिक्स के अंदर आगे जाएं तो you can understand that. So at the end I would recommend कि प्लीज़ आप इन नोटबुक्स को ज़रूर देखें। ठीक हो गया, समझ तो गई है ना क्या बोला। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।